गुजरात के वलसाड में एक बार फिर से vande bharat train दुर्घटनाग्रस्त हो गई है। जानकारी के मुताबिक घटना वलसाड के अतुल के पास हुई है। बताया जा रहा है कि vande bharat train से गाय को टक्कर लगी है। इससे train के अगले हिस्से में नुकसान पहुंचा है। अगला हिस्सा टूट गया है। वहीं train के इंजन के पास के निचले हिस्से में भी नुकसान हुआ है। फिलहाल कोई जानमाल की क्षति की खबर नहीं है। वलसाड में vande bharat train के साथ ये घटना सुबह करीब 8:15 बजे पर है। एक्सीडेंट के बाद vande bharat train 30 मिनट तक रुकी रही। 8:45 बजे के करीब train को अतुल रेलवे स्टेशन से गंतव्य के लिए रवाना किया गया। सूचना के बाद रेल विभाग के अधिकारी भी मौके पर पहुंच गए। vande bharat train के दुर्घटनाग्रस्त होने से पानी की आपूर्ति भी बाधित हो गई है। आपको बता दें कि बीते दिनों vande bharat train का अहमदाबाद और अनवट के पास एक्सीडेंट हो गया था। उस समय भी vande bharat train की टक्कर एक गाय से हो गई थी। train 7 अक्टूबर 2022 को गांधीनगर से मुंबई के लिए चली थी। यह घटना शाम 3:44 पर हुई थी और train को लगभग 10 मिनट तक वहां रोका गया था। रेलवे के अधिकारियों ने बताया था कि train को कोई नुकसान नहीं हुआ था। हालांकि फ्रंट कोच यानी ड्राइवर कोच के नोज कॉन कवर को मामूली नुकसान हुआ था। इससे पहले भी 6 अक्टूबर को vande bharat train का एक्सीडेंट हो गया था, जब गुजरात से मुंबई जा रही थी। train की स्पीड ज्यादा थी और उसी बीच अचानक पटरी पर 4 भैंसों का झुंड आ गया था। इस एक्सीडेंट के बाद train का अगला हिस्सा पूरी तरह से डैमेज हो गया था। बता दें कि vande bharat को बिजली से पावर मिलती है। ये पावर ऊपर मौजूद तारों से होती है हुई train पर लगी डिवाइस पेंटों से नीचे पहुंचती है। ऊपर मौजूद लाइन की पावर 50,000 वाट तक पहुंचती है, जिससे सीधे train नहीं चलाई जा सकती है। इसलिए train के कोचों के नीचे ट्रांसफार्मर लगे हैं। इसका काम बिजली को कन्वर्ट कर जरूरत के हिसाब से इस्तेमाल करना है। मेक इन इंडिया प्रोजेक्ट के तहत बनाई गई इस train की शुरुआत में T18 नाम दिया गया, जिसके पीछे खास वजह रही। दरअसल इसे सिर्फ 18 महीनों में तैयार कर लिया गया था। करीब 100 करोड़ रुपए की लागत से तैयार इस train को सुविधाओं के लिहाज से काफी सस्ता माना जा रहा है। vande bharat के इंजन लेस और बिजली से चलने वाली train होने के साथ कई और खासियत भी है जो इसे स्पेशल बनाती है। train में कुल 16 डिब्बे हैं, जिनमें 14 चेयर कार वाले और 2 एग्जीक्यूटिव क्लास के हैं। एक चेयर कार कोच में 78 कुर्सियां हैं, वहीं एग्जीक्यूटिव में इनकी संख्या 50 से 52 की है। Video desk, Amar Ujala.com।
Download करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें। अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।